हेलो एंड विलकम दोस्तों मैं हूँ आसीफ और आप देख रहे हैं RGB Bikes तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बजाज पलसर 250F के बारे में जी हाँ आपने सही सुना बजाज पलसर 250F के बारे में ना कि बजाज पलसर 220F के बारे में तो बजाज जो है इंडिया में काफी सारी बाइक को लॉंच करने वाला है 250CC सेगमेंट में बजाज ने डॉमिना 250 को इंडिया में लाउंच कर दिया है लेकिन अभी आपको बजाज पलसर NH250, RH250 और 250F दिखना बागी है बजाज ने जब 250CC सेगमेंट में कदम रखी दिया है तो वो अपनी सारी बाइकों अपडेट्स करके वापस से रिलाउंच कर देगा जिसमें कि आपको 250CC के इंडियन मिल जाएंगे बजाज की आने वाली सभी बाइकों में अब आपको 250CC का इंडियन देखने को मिल जाएगा बाकी का भाई ये तो confirm है कि आपको इंजन तो सेम ही मिलने वाला है बजाज पलसर 250F की पूरी जानकारी के लिए भाई मैंने website का लिंक नीचे दे रखा है वहाँ जाकर आप बजाज पलसर 250F की पूरी जानकारी फूल डिटेल में पास सकते हैं बात कर लेते हैं कि आपको आने वाले समय में वजाज पलसर 250F कैसी देखने को मिलेगी और आपको उस बाइक में क्या-क्या चेंजे देखने को मिल जाएंगे तो बात कर लेते हैं बाइक के पहले change के बारे में तो आपको अभी 220F में half fairing देखने को मिल जाती है लेकिन आपको आने वाले 250F में full fairing देखने को मिलेगी जिससे कि उस bike का look अब और भी अच्छा हो जाएगा अभी भी इस bike का look काफ़ी अच्छा है half fairing के साथ लेकिन आने वाले 250F और भी ज़्यादा heavy रहेगी और भी ज़्यादा muscular रहेगी और काफ़ी look में beautiful bike रहेगी तो बात कर लेते हैं कि आपको और क्या-क्या changes देखने को मिल जाएंगे तो अब आपको 250F में front में USD के fork देखने को मिल जाएंगे अब आपको telescopic नहीं मिलने वाले हैं और आपको rear में monoshock absorber देखने को मिल जाएंगे जैसे कि आपको domina 250F में front में USD और rear में monoshock मिल जाते हैं ठीक वैसे ही आपको 250F में front में USD और rear में monoshock मिल जाएंगे तो बात कर लेते हैं कि आपको 250F में और क्या-kya changes देखने को मिल जाएंगे लेकिन आपको आने वाले समय में 250F में फुली डिजिटल मिडर कनसोल देखने को मिलेगा जिसमें कि आपको काफी सारे features देखने को मिल जाएंगे जो की काफी अच्छी बात रहने वाली है बजाज की योड से तो बात कर लेते हैं कि आपको बजाज पलसर 250 एक में और क्या-क्या चेंजिस देखने को मिल जाएंगे अभी आपको इस बाइक में हैलोजन के हेड्लैंप देखने को मिल जाते हैं और आपको इस बाइक में LED के टेल लैंप और LED के इंडिकेटर से भी मिल जाएंगे लेकिन आपको बजाज पलसर 250F में LED के जो टेल लैंप है वो आपको बाद में भी सेम ही मिलेंगे जो की पलसर का लोगो है बाई पलसर की जो tail lamp है वो आपको हमेशा से same ही मिलती आ रही है और वो आपको हमेशा से same ही मिलेगी आपको bike के tail lamp में कोई भी changes नहीं मिलेगा तो बात कर लेते हैं कि आपको 250F में और क्या-क्या changes देखने को मिल जाएंगे और आपको बजाज पलसर 250F में front और rear दोनों में disc देखने को मिल जाएगी साथ में आपको इस bike में devil channel ABS भी मिल जाएगा आपको इस bike के front में 300 mm की disc मिल जाएगी जो की आपको domina 250 में मिल जाती है और आपको इस bike के rear में 230 mm की disc brake मिल जाएगी जो कि आपको Domina 250 में मिल जाती है तो बात कर लेते हैं बाइक के अगले चेंज के बारे में तो भाई आपको इस बाइक का जो रिम का डिजाइन है वो आपको चेंज देखने को मिलेगा इस बाइक के जो rim की designing है वो आपको काफी अलग देखने को मिलेगी आने वाली 250F में और आपको इस बाइक के front में 100 mm के tyre देखने को मिल जाएंगे और आपको इस बाइक के rear में 130 mm के tyre बिल जाएंगे आपको दोनों tyre turn turn tubeless देखने को मिलेंगे 17 इंच के alloy wheels के साथ तो बात कर लेते हैं बजाज पलसा 250F के इंजन के बारे में तो आपको इस बाइक में 248.77cc का single cylinder liquid cool fuel injected engine देखने को मिल जाएगा तो बात कर लेते हैं बाइक की power figure के बारे में तो आपको इस बाइक में 27bhp का maximum power मिल जाएगा और आपको इस बाइक में 23.5Nm का torque मिल जाएगा और आपको इस बाइक में single cylinder 6 speed gearbox देखने को मिल जाएगा जो की आपको domina 250 में मिल जाता है तो आपको इस बाइक में जाता तर पार्स जो हैं वो domina 250 से ही लिए गए होंगे तो फाइनली बात कर लेते हैं बजाज पलसर 250F के प्राइस के बारे में तो ये बाइक आपको लगबग इंडिया में 1.60 लाग के आसपास एक शोरूम देखने को मिल जाएगी भाइ ये confirm price नहीं है ये expected price है प्राइस आपको थोड़ा बहुत आगे पीछे देखने को मिल सकता है तो बात कर लेते हैं launch date की तो भाइ ये बाइक आपको इस साल देखने को नहीं मिलेगी ये बाइक आपको अगले साल देखने को मिल जाएगी यानि कि ये बाइक आपको 2021 मे मिल जाएगी बजाज जो है अपनी सारी बाइक को अपडेट करके launch करेगा जिसमें कि वो काफी तरह के changes करने वाला है तो जो लोग बजाज Pulsar 250F को purchase करना चाहते हैं तो वो कुछ दिन का और wait कर सकते हैं वरना बाइक 220F तो अच्छी है ही तो आप चाहे बजाज Pulsar 220F को purchase क कर ले जिए ये दोनों ही बाइके काफी अच्छी है और दोनों ही बाइके काफी powerful हैं और रहेंगी बजाज Pulsar 250F की पूरी जानकारी के लिए बजाज Pulsar 250F की पूरी जानकारी फूल डिटेल में पास सकते हैं तो बाइज उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आ गया हो वीडियो को भी लाइक कर दिया करो तो मिलते हैं किसी और वीडियो में तब तक के लिए बाइबाए